बिहार विधानसभा में Nitish Kumar एवं स्पीकर के बीच कानून व्यवस्था को लेकर जबरदस्त बहस हुई थी। नीतीश ने स्पीकर को कहा था कि आप संविधान का उल्लंघन कर रहे हैं, लेकिन दोनों के बीच जो टकराव चल रहा था उसको कल खत्म करने की कोशिश हुई। दोनों साथ में बैठे थे, आपस में मीटिंग हुई थी, स्पीकर मान गए। आज स्पीकर सदन में भी आए थे, आसन भी ग्रहण किया, लेकिन राजद मानने को तैयार नहीं है। राजद लगातार सदन में आज हंगामा कर रहा था, जिसके चलते सदन की कार्रवाई दो बजे तक स्थगित कर दी गई थी। हमारे साथ राजद के मुख्य प्रवक्ता एवं पार्टी के वरिष्ठ विधायक भाई वीरेंद्र हैं। स्पीकर मान गए हैं, आज सदन में भी आए, आसन ग्रहण किया, लेकिन आप लोग क्यों नहीं मान?
ये सदन का मामला है, स्पीकर और मुख्यमंत्री का मामला नहीं है। और ये सदन में घटना घटित है, इसलिए सदन में बात होनी चाहिए और सदन में विमर्श होना चाहिए। क्योंकि संविधान की धज्जियाँ उड़ाई गई है, नियम कानून की धज्जियाँ उड़ाई गई है और मुख्यमंत्री ने मखौल उड़ाया और आसन को निर्देशित और उंगली दिखाने का काम किया है, तो ये सदन अपमानित हुआ है। अध्यक्ष के ही अपमानित केवल अकेले नहीं है, सदन शर्मसार हुआ है और देश और दुनिया के जो भी बुद्धिजीवी हैं सारे मुख्यमंत्री की निंदा कर रहे हैं कि ऐसे मुख्यमंत्री को नहीं होना चाहिए, जिस तरह से उन्हें डिक्टेट कर रहे थे, डिक्टेटरशिप चलाना चाहते हैं और ब्यूरोक्रेट को बचाना चाहते हैं। ऐसे मुख्यमंत्री को सदन में आकर माफी मांगना चाहिए और विमर्श हो और माफी मांगना चाहिए।
मतलब जब तक नीतीश आकर सफाई नहीं देंगे, माफी नहीं मांगेंगे, तब तक आप लोग सदन नहीं चलने देंगे।
हाँ, निश्चित रूप से हम लोग का मांग एक ही है कि ये सदन का मामला है, ये कोई ये आसन और मुख्यमंत्री का मामला नहीं है, साधन सदन का मामला है, इसलिए सदन में आकर अपनी माफी मांगे, तब सदन माफ करेंगे।
मतलब आपको लगता है कि जिस तरह से नीतीश ने जमकर निशाना साधा था स्पीकर पर, तो वो सिर्फ स्पीकर का ही अपमान नहीं था, सारे विधायकों का अपमान था।
ये सारे विधायकों का अपमान है, सदन का अपमान है, ये केवल माननीय अध्यक्ष महोदय का अपमान नहीं है, ये पूरे चूंकि कस्टोडियन होते हैं विधायकों का, वो सदन का अपमान हुआ है, ये सब कोई कहने को तैयार है।
लेकिन रात में तो कल दोनों साथ बैठे, सुलह सुलह की कोशिश हुई।
अब अंधेरे में अंधेरे में क्या बातचीत हुई हम नहीं इसको जानते हैं, लेकिन हम अंधेरे की बात नहीं कहते, उजाले में मुख्यमंत्री ने अनाप शनाप बोलने का काम किया और संविधान की धज्जियाँ उड़ाने का काम किया है, आसन को निर्देशित करने का काम किया है कि चुप रहिए, आपके कहने से नहीं चलेगा। तो इस तरह की बातें और इस तरह की भाषा बोलकर और सदन की गरिमा को उन्होंने घटाया है, इसलिए ये पूरे सदन का मामला है, इसलिए सदन में आकर उनको माफी मांगना चाहिए।
मतलब आखिरी सवाल है, जब तक नीतीश माफी नहीं मांगेंगे, सफाई नहीं देंगे, तब तक आप लोग सदन नहीं चलने देंगे।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से हम लोग सदन इस तरह से नहीं चलेगा। जब सदन ही शर्मसार होता रहेगा और बिहार के लोग शर्मसार होते रहेंगे तो सदन चलाने से कोई मतलब नहीं है।
तो बता दें, चौदह तारीख को बिहार विधानसभा में सदन के अंदर कानून व्यवस्था को लेकर Nitish Kumar की स्पीकर vijay sinha के साथ बहस हुई थी। सीएम ने साफ कहा था कि आप संविधान का उल्लंघन कर रहे हैं। नीतीश ने जमकर निशाना स्पीकर पे साधा था, ऐसा पहली बार विधानसभा में देखने को मिला था। इसके बाद स्पीकर नाराज हो गए थे, BJP विधायकों में भी नाराजगी थी। राजद ने तो मोर्चा ही नीतीश के खिलाफ खोल रखा है। लेकिन कल देर रात डैमेज कंट्रोल की कोशिश हुई। स्पीकर ने विधानसभा एनेक्सी में नीतीश कुमार के साथ बैठक की थी। स्पीकर को मनाने की कोशिश की गई, स्पीकर मान भी गए। आज स्पीकर सदन में आए, आसन ग्रहण किए, लेकिन जो राजद है वो अभी भी मानने को तैयार नहीं है। राजद का साफ कहना है कि नीतीश ने सिर्फ स्पीकर को बेइज्जत नहीं किया, उन्होंने सभी विधायकों को बेइज्जत करने का काम किया है। सो जब तक वो माफी नीतीश नहीं मांगेंगे अपने करतूत के लिए, तब तक राजद सदन नहीं चलने देगी। ऐसा कहना है राजद के मुख्य प्रवक्ता एवं विधायक भाई वीरेंद्र का। कैमरा पर्सन विशाल के साथ शशांक कुमार, ABP News, पटना।